हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कैसे हम फाइव पैसा से लेजर statement चेक कर सकते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस statement कैसे Download कर सकते हैं। तो जैसे ही आप फाइव पैसा ऐप लॉगिन कर लेते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। तो फाइव पैसा में लेजर statement को Download करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ यूजर्स के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप यूजर्स के ऊपर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे माई रिपोर्ट्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ से आप portfolio, tax, profit and loss statement, transaction ledger सब कुछ Download या चेक कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको ये शो हो जाएगा। यहाँ से आने के बाद आपको यदि लेजर statement देखनी है तो आपको सबसे पहले लेजर statement के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप पोर्टफोलियो चेक कर सकते हैं, डीपी बिल चेक कर सकते हैं, ट्रेडिंग बिल, यहाँ से आप बुक प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ से सब कुछ चेक कर सकते हैं। जैसे मैं लेजर्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ से लेजर्स के ऊपर क्लिक करने के बाद ये आपको शो हो जाएगा। यहाँ से आप लेजर भी चेक कर सकते हैं, यहाँ से आप फंड भी चेक कर सकते हैं कि आपका अभी टोटल फंड कितना है। यहाँ से आप कलेक्शन, मार्जिन यूटिलाइज, यहाँ से सब कुछ आपको डिटेल में शो हो जाएगा। यदि आप म्यूचुअल फंड का चेक करने वाले हैं तो म्यूचुअल फंड के ऊपर क्लिक कर देंगे, यहाँ से आपको म्यूचुअल फंड का शो हो जाएगा। और लेजर्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ से आपको सब कुछ लेजर मिल जाएगा कि आपने क्या शेयर में बाय किया है, कितना आपका चार्ज लगा है और कितने अभी टोटल फंड है। तो यहाँ से आपको Download करने के लिए सबसे पहले इस Download के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप Download कर सकते हैं। यदि आप मेल करने वाले हैं तो यहाँ से आप मेल आईडी के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये आपकी मेल आईडी पे सेंड हो जाएगा। तो यहाँ से जैसे मैं Download के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो ये मेरा Download हो जाएगा और यहाँ से मैं चेक भी कर सकता हूँ कि कितना मेरा ट्रांजैक्शन अभी लगा है। तो ये जैसे मेरा एक पीडीएफ बन के यहाँ पे आ गया और यहाँ पे शो हो गया कि मेरा कितना चार्ज लगा है। तो यहाँ से आपको सब कुछ ईजिली चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से जैसे मैं बैक कर देता हूँ तो यहाँ से बैक करने के बाद आप यहाँ से लेज़र चेक कर सकते हैं। यदि आप ट्रांजैक्शन चेक करने वाले हैं तो यहाँ से ट्रांजैक्शन भी चेक कर सकते हैं कि आपकी कितनी ट्रांजैक्शन हुई है। जैसे आप यहाँ से इक्विटी के अंदर चेक कर सकते हैं, एमएफ के अंदर, एफ एंड क्यू के अंदर, करेंसी के अंदर आप किसी भी ट्रांजैक्शन को चेक कर सकते हैं यदि आपने किसी के अंदर ट्रेड की है तो यहाँ से आप ट्रांजैक्शन चेक कर लेंगे बहुत ही ईजिली तरीके से। इस तरह से आप यहाँ से सिलेक्ट डेट भी कर सकते हैं कि कब से कब तक की आप ट्रांजैक्शन करने वाले हैं। यहाँ से आप चूज करके डन कर देंगे तो यहाँ से आप ट्रांजैक्शन डेट भी यहाँ से चेक कर सकते हैं। इस तरह से आप यहाँ से ट्रांजैक्शन चेक कर लेंगे। इसी तरह यहाँ से आप profit and book, profit and loss भी यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका कितना प्रॉफिट एंड लॉस हुआ है। जैसे अभी तक यहाँ पे जीरो दिखा रहा है कि अभी तक जीरो प्रॉफिट एंड लॉस हुआ है। तो यहाँ से आप डेट डाल के यहाँ से सब कुछ देख सकते हैं कि आप कब से कब तक, जैसे बाईस तेईस की डेट है, फाइनेंशियल बाईस तेईस में अभी total profit and loss zero है। इस तरह से आप एफ एंड क्यू का भी देख सकते हैं, करेंसी का भी चेक कर सकते हैं, कमोडिटी का भी चेक कर सकते हैं कि आपका कितना प्रॉफिट और कितना लॉस हुआ है।